नमस्कार साथियों कैसे हूँ आप सभी लोग फिर से स्वागता आपके ही यूटूब चैनल आई पेपर क्लासिस में और जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि मैं डेली आपके लिए दोस्तों जीके की क्लास करंटा फिर से हो साइनसी क्लास लेके आता हूँ तो आज मैं लेक सामें पूछे जाने वाले परसनों का एकदम कलक्षन मौस्ट इंपोटेंट रहेगा यह वाला ठीक है इसमें जनल नौलिच के मैंने मतलब इसमें जो आपके हर तरीके के कोस्वनों को एक साथ कलेक्ट करके उनके लिए अच्छा सा लेक्षर आपके लिए लेकर आया हूँ ठीक है ना तो सभी एक्जामों के लिए मोस्ट इंपोटेंट रहेगी देखिएगा इसमें अब हम करते हैं सेसन को स्टार्ट बार बार पर एक समय पूछे जाने वाले प्रसने ठीक है तो स्टूडेंट्स मेरी आपसे यह रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को स्टार्ट कर टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगी वहाँ पर जाकर जोइन कर लेना वहाँ पर मैं इसकी पीडिएफ डेली साम को अपलोड कर देता हूं ठीक है जो भी क्लास में दिन में या फिर सुबह में जिस टाइम पर भी कराता हूं इस्टूडेंट उसकी पीडिएफ आपको किस प भारत की पर्थम नदी गाटी परियोजना कौन सी है बताई दोस्तों आपके हरा एक्जाम में नहीं पूछा जाता भारत की पहली नदी गाटी परियोजना कौन सी है थोड़ा सा सोलो हो जाएगा पर कोई नहीं अच्छा तरीके से करेंगे क्योंकि इस टाइम का मोसम बहु परियोजना या फिर गोदावरी गाटी परियोजना फिर गंगा नदी परियोजना तो बताई इसमें से कौन सो जाएगा इसमें हो जाएगा आपको अपसन नमबर दामोदर गाटी नदी परियोजना है जो जो कि आपकी पहली परियोजना थी भारत की पहली नदी परियोजना पूछा चुक्वे सबसे लंबी नदी कौन सिया इसको तो मझे लगता है कि अगर पूछा जाए आप सेंक पूछ रहा हूं आप से इसलिए अगर पूछा जाएघ के दूसरे तरीFit से कि विस्यू की सबसे बड़ी नदी पानी के संधर्व में किसमें पानी के संधर्व में अगर पूछा सबसे बड़ी नदी तो वह एमेजोन नदी कौन सी है एमेजोन नदी ठीक है और अगर पूछ ले जाए कि आप से एसिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो वह है आपक अगरा मैं आपको बताऊं ठीक है और यह वार्टर के संधर्व में है और यह है यह लॉंग एस्ट ठीक है और गंगा नदी तो आप जानती है भारत की सबसे लंबी नदी है यह कहां कि है दोस्तों इंडिया की ठीक है तो चारो कोशन अगर इस तरीके का आपको सैसन अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना जितना ही मतलब जो मुझसे बन पड़ेगा मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से कराने की पूरी-पूरी कौसिस करूंगा ठीक है तो चलिए दोस्तों सैसन को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लेना अब अगल कि इसमें अपना है था उने बहुत धर्म कौन सा था दोस्तों बहुत धर्म था ये लास्ट वाला बहुत धर्म जिसका परसार उनके बेटे ने सिरिलंका में जा कर भी किया था ठीक है ना तो बोट ध्रम अपनाए था किसने अस्वम्राट असोक ने ठीक है याद हो गया अगला कोसन है नेक्स्ट कोसन नमबर फॉर इसमें क्या रहे हैं धामी गोली कांड कब हुआ यह अच्छा कोसन है आपकी स्क्रीन पर यह नया कोसन होगा मैं उसके बारे में बताऊंगा पहले आपको धामी गोली कांड कब हुआ तो यह सुन लिजी का पहले हिमाचल परदेश में दोस्तों एक रियासत थी जिसका नाम ता धामी ठीक है वहांके जो राजा थे उनका नाम था दिलिप सिंग नाम था उनका तो यह उनके अंडर में मतलब क्या थी एक रियासत थी धामी थी नाम से थी दामी वाली जो जगय ती उसका नाम था हिमाचल पर्देश में थी तो हिमाचल पर्देश का काला जो दिन मांदें वह को इसी wil ती कहें कि ये रियासत कभी भी किसी के गुलाँ मताई हो पाई सोले जूलाइ 1949 मैं ये हाँ याद रएगा जैसे चपको Anodolen याद है न आपको चिपको Anodolen बताये मुझे चिपको undolen की शुरूमाथ लाओ, इस और अगाला कुर्सन ब्हारत का सवwichदान लागू हुआ यह किसन्हुंण के अग्जामक पूछा जाता है आप जानते भी होंगे, पूछा जाता है ना, इस्टुडएंट बताईए मुझे, तो इसमें आप मुझे इसका आंसर बताईए, इसका आप मुझे बताईए कि भारत का हमारा सभी धान ता वो कब लागू हुआ, ठीक है, इसका answer मुझे comment में करिए next सभी के answer ऐसी कोई बात ने है कि आगर आपको लगता है कि कुछ student कहते है कि sir आप answer pin कर दीजे या ये कर दीजे वो कर दीजे कर तो दोस्तों मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ सभी के answer इस PDF में है क्या कह रहा हूँ बारत का सभीदान उसका सनक्सन कों करता है सनक्सन कों करता है बताई इसमें से कौन सा option हो जाएगा संसद महान यंत्रा के लेखा पर इक सक सरवोच नियाल ले फिर उच नियाल ले बताई इसमें से कौन सा हो जाएगा option बताईए यह हो जाएगा आपका option number C सर्वोच्छ नियाले में किंग्स स्क्राइबा जोसे ही तरीके काम होगा फिर कोई लागू करना या फिर कोई नियम बनाना बनाना तो वह इनके मतलब सभीडान के मतलब एक स्के पुनसे आर्टिकल में है कौनसा हो जाएगा अगला क्रिन पर रास्टे महीला आयोग अधिनियम किस वर्स दव मौण किसके राश्टेमहिलायोग अधेनियम किसवर्स सनसद्वारा पारित कि लगया तो कॐसी शन में राश्टेमहिलायोग संसद्वारा पारित किया पुए ठोलीजाइनि necesita बताइए मुझे कौन साइब गया इवी मरत भांत प्रोह झीशन नन्वर 11 سो न ये ठीक है वरतमान में महीला आयो की अद्यख्स कौन है? रेखा सर्मा यद आपको? रेखा सर्मा यह कुश्ण आपका हर एकजामें पूछा या था इसलिए मैं इसको भी लेकी आग्या ठीक है? आपको लगी रहोगा हलके हलके कुछ तो कुश्ण है जो आपके एक्जाम में पूछे आते थोड़ा से इसको ऐसा कर लेते हलका ठीक है ना आगे देखे का आगे चलते हैं नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्या कह रहें इसमें मोटर गाड़ियों से निकलने वाली गैस कौन सी होती है बताई क्या एक उसन आगे अग्जाम में नहीं पूछे आता मोटर गाड़ियों से गैस निकलती है मतलब कार्बन डायोकसाइड मिथेन ब्यूटेन या फिर कार्बन मोनोकसाइड यह है आपकी ओप्सन नमबर डी कार्बन मोनोकसाइड ठीक है कार्बन मोनोकसाइड जो निकलती है आपके किससे मोटर गाड़ियों से निकलने वाले धुएं से ठीक है जो वहां नहीं धुएं फैक है उसमें निकलते हैं carbon monoxide ठीक याद हो जाएगा ने अगला को सोनी की सुदूता को किसे परिबासित किया जाता है जो हमारा सोना होता है गोल्ड होता है किससे परिबासित करते हैं यह को सन तो बहुत आम है आप बता ही दोगे गोल्ड केरेट रजट सवरन यह जाएगा आपका option number B carrot ठीक है क्या carrot सोने में क्यों मिला जाता है दोस्तों बताइए मुझे सोने के साथ अगर सोने को सुद्ध बनाना होता है तो क्या मिलाते हैं उसमें तामबा ठीक है पिलस आपका क्या AU यानि के gold इन दोनों का मिस्रन करके दोस्तों बना जाता है 24 carrot 23 carrot 22 carrot जो भी मतलब जिस तरीकी की जो हमारे इनकी quality होते है उसके हिसाब से इसको divide किया जाता है ठीक है तो carrot क्या होता है दोस्तों carrot ठीक आगे चलते हैं अगला question है गुबारे को गुबारे को भरने के लिए कौन सी nitrogen है ना ही oxygen है तो कौन सा है hydrogen option number a hydrogen हो जाएगा इस cancer गुबारे को भरने के लिए कौन सी gas का परियोग करते है hydrogen gas का परियोग करते है गुबारा जो उड़ता है तो उसमें कौन सी gas भरी हुई होती है वो होती है helium ठीक है अगला question आपकी screen पर अगर अच्छी ठीक है वेदों में निमनिमे से किसे स्रस्टी का रचेता कहा गया है जो वेद है हमारे रिगवेद ये जुरुवेद साम में अथरवेद जो चार वेदा चारों वेदों को दोस्तों इसमें से किसको स्रस्टी का रचेता कहा गया है चार वेद है, 4 को चारो मैंन आपको बताए अब आप मुझे बताए इसमें से कौन सा उप्सेन है जो दोस्तो, इसमें जिसे सिरस्टी का रचेता कहा गया है क्या महिर सी वालमिकी को, महिर सी वेद्व्यास को, तुलसी दास को, और फिर संक्राचारे को यह आपको option number D संक्रा चारे जी को कहा गया है क्या किसको कहा गया है संक्रा चारे को option number D आपका अंसर हो जाएगा इसका ठीक है repeat कर दे रहों एक बार और option number D संक्रा चारे नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है question number 12 चांद पर पहुचने वाले पहले व्यक्ति कौन थे अच्छा कोशन है आप जानते होंगे 1969 में यह वाली घटना हुई थी ठीक है 1990 में सबसे पहले चांदी की धर्थी पर सबसे पहले कदम रखा था किसने नील आर्म इस्ट्रॉंग ने ठीक है नील आर्म इस्ट्रॉंग ने रखा था और दूसरे व्यक्ति इनके साथ में कौन थे अब देखेगा option क्यों साब से चलते हैं चांद पर पहुचने वाले पहले व्यक्ति कौन था नील आर्म इस्ट्रॉंग और दूसरे व्यक्ति थे कौन कल्पना चावला तो नहीं थी बज एलिड्रीन कौन दोस्तों बज एलिड्रीन तो ये थे यानिके इसका answer हो जाएगा A और C दोनो यानिके कौन नील आर्म इस् चांद की धर्ती पर मतलब कदम रखा था कदम रखने वाले दूसरे व्यक्ति कौन थे नाइंटी सिक्ष्टी नैन में मतलब यह जो घटना हुई थी ठीक है तो बज एलिड्रीन तयार हो गया कौसन अच्छा बहुत अच्छा कौसन था अब अगला कौसन है भारत में हीरे क खान कहां इस्थित है अच्छा कौसन है आपके एक्जामों में हर बार पूछा जा चुका है उत्तर परदेश में है आंदर परदेश चतिस गड़ में है क्या या फिर जारखन और पस्ची मंगाल में है तो बताइए मुझे कौन सा अप्सन हो जाएगा या फिर आपका अप परदेश ठीक है चतिस गड़ और अंदर परदेश में है बारत में हीरे की खान झाली और बारत में ही एक है तो बारत में हीरे की स्क्रीन पर है स्री क्रिष्ण ने कोरव पांडव युद्ध के समय जो अरजुन को दिया उपदेश का वणन कहां से मिलता है जो भगवान स्री क्रिष्ण ने कोरव को जो पांडव थे उनको जो दोस्तों युद्ध के समय जो उनको एक उपदेश दिया था उसका वर्णन कहां से लिया था बताईए इसमें से कौन से अप्शन हो जाएगा आपकी क्योंकि कोस्टन हर तरीके का एक्जाम में आपके आ सकता है भगवत गीता से, महापुरान से, महाबारत से, रिगवेद से किसे लिया था यह आपका लिया था भगवत गीता से, ठीक है किसे दोस्तों भगवत गीता से लिया था जो भगवान स्री कृष्ण ने कोरवो को उपदेश दिया था युद्ध के समय ठीक है, सती पर्था का अंत करने के लिए किस भारतिये नेता ने परियतन किये थे जिसने परियतन किये थे कि सती पर्था को अंत कर दिया जाए यानि कि उसको खतम कर दिया जाए आत्माराम पांडुरंगा, राजराम मोहन रोए, दैनन सरस्वतिया, स्वामी विवेका अंत जिने भारतिया पुनर जागरन का महदूत भी कहा जाता है राजराम मोहन रोए को, ठीक है कौन सा उप्सन हो जाएगा, उप्सन नमबर बी, राजराम मोहन रोए आपके एक्जाम में दोस्तों ये बारवार पूछी जाने वाले प्रस्न की सिरीज चल रही है, ठीक है अगला कौसन आपकी स्क्रीन पर रास्टे गान को अधिक्तम कितने समय लगता है अगर हम उसको क्या करते हैं, गाने में, ठीक है जो रास्टे गान होता है, उसको गाने में अधिक्तम कितना समय लगता है 42 सेकिन, 62 सेकिन, 49 सेकिन, 52 सेकिन ये तो आप जानते होंगे 52 सेकिन लगता है ठीक है कितना 52 सेकिन लगता है रास्टगान को गाने में अधिकतम समय ठीक अगला कोशन है कार्ण वालिज द्वारा इस्थाई बंदोबस्त की पदिती लागू की गई थी कब की गई थी दोस्तों ये लागू ये अच्छा कोशन आपके एक्जाम में पूछ़ा जा चुका है रेयता वाड़ी व्यवस्ता इस्थाई बंदोबस्त व्यवस्ता मार वाड़ी व्यवस्ता सब दोस्तों का टाइम पीरिड पर ये सब चीज लागू की गई थी तो ये कब कि गई थी आप मुझे बताएगा इसमेंसे कौन सौ ओप्सन हो जाएगा कि ओप्सन नमबर 1785-198888 या फिर 1780 1780 में ठीक है कब 1780 में स्टार्टिंग की गई थी इस्ताइब अगला कॉस्चन आपकी स्क्रीन पर ले देखिएगा साइमन कमीशन जानते हो ना साइमन कमीर्सन तो कब आया था भारत में बताएगा अच्छा कोस्चन आपके एक्जाम में हर बार पूछा जाता यह कुछ कोशन तो ऐसे हैं भारत का सविदान कब लाग हुआ था ठीक है और यह वाले सविदान में विवस्ता कहां से ली गई एक कोशन इसमें से आ सब अच्छे कोशन है जो आपके एक्जाम में आते ही हैं तो कब आयता साइमन कमिशन भारत में अगला कुशन है जलिया वाला बाग हत्याकांड कब हुआ था जिसके अध्यक्स जो बनाए गए हैं वो बनाए गए हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी ठीक है इस ट्रस्ट के अध्यक्स मोदी जी और आपका जो क्या नाम है गुजरात का जो सार्नाथ है टेंपल उनके वीद्धक्स कोन है मोधी जी है ठीक है प्राइम मिनिस्टर मोधी जी है आपको बतोने कोशन बता दिए बता ये जले वाला बाग अत्यक अंड कब वता ये वता आपका 13 अपरेल 1919 में कब 13 अपरेल 1919 में ठीक है याद रहेगा अगला कोशन आपकी स्क्रीन पर अजन्ता की गुफाएं किस राज्य में इस्तित हैं उत्तर परदेश में जारखंड में मध्या परदेश में महारास्ट में option number D महाराष्ट में स्थित्य है किसकी अजन्ता की गुफाएं ठीक है तियार हो जाएगा ओरंगाबाद में ठीक है friends कहां पे रहे हैं ओरंगाबाद में महाराष्ट में अजन्ता की गुफाएं एलोरो की गुफाएं ठीक मद्या परदेश में है कौन सी गुफाएं भीम बेटका की गुफाएं ठीक है भीम बेटका की गुफाएं आपके मद्या परदेश में है तयार कर लेना अच्छे तरीकी से नेक्स्ट भारत छोडो आंदोलन कब शुरू हुआ था सभी जानते हैं यह फाएं भारत छोडो आंदोलन कॉइट इंडिया मूमेंट कि यह आपका आठ अगस्त उनिस सो बैयालिस याद कर लें आठ अगस्त उनिस सो बैयालिस मैंने एक बार क्या किया था जैसे वो करते हैं कम्यूनिटी पॉल उसमें मैंने दोस्तों 1946 ऑप्सन के डाल दिया सभी उस पी चले गए पता नहीं क्या हुआ सब उस पी जा रहे हैं बार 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 समस्य बाहर है पता नहीं स्टुडेंट्स कहा है कि पता नहीं कौन बेड़ चाल चलनी शुरू कर देते हैं लगता है आजाद हिंद फौज की स्थापना किस ने की थी अच्छा कोशन है बताएए मुझे चंद सेकर आजाद ने कीती क्या फिर सुबास चंदर बोस या फिर रास बिहारी बोस ने या फिर बंकीम चंदर चटरजी ने किस ने कीती ये आपका उप्सन नमबर बी हो जाएगा इसका सुबास चंदर बोस ने कीती आजाद हिंद फौज की स्थापना ठीक है तैयार होगया कोशन बहुत अच्छा कोशन है अगला कोशन है दिल्ली चलो का नारा किस ने दिया था ये कोशन भी इस तरीके के आपके ऐख़ाम में आए हुए हैं दिल्ली चलो एक नारा भी जाता है जरूर आपके एक्जाम में ठीक है बा कशन न बोस झुछ कीरें हमारे जो परियोजना है वह कौन सी और बनी है भागडा नाकल डैम परियोजना है वो कौन इसी नदी पर बनी है शुपक्न नदी में नदी तापती नदी गोदावरी नदी अगया बताईए इसमें से कौन सा अप्सन हो जाएगा यह ओप्सन नबर भी सतुलाज नदी ठीक है कौन सा है दोस्तो सतुलाज नदी इसका अंसर हो जाएगा आपकी स्क्रीन पर अब यह बताईए बागण नागल जुन डैम है यह हमारा कौन से राज्य में इस्तित है राज्य का नाम मुझे बताईए फास्ट कौन सा है मंध्या परदेश में यह जार कंड में जार कंड में पर फिर पस्चिम मंगाल में उडिसा में में को पुछिसथ kidding जोट को अपके दोस्तों दो तीन डैम है मैं आपको बताने की और पुछिस करता हूँ जरह देखिएगा एक तुर मैं आपको बता दिया बागडडा नागल डै vind एक होग आपका घरा कुल्ण 7 टीडै01 कौन सब देखिए समरा पंजाब में और ही राकुन डैम आपको उड़ीसा में ठीक है और तियार हो जाएगा दोस्तों इतों यह सारे के सारे हमारे जो मौटे-मोटे से मतलब अगर देखाया मोस्ट इंपोर्टेंट वह यही है ठीक है अगला कोस्टन है किस मच्छर के काटने से डैंगुजवर फैल ठीक है और आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि तब यह थोड़ी सी खराब है इस वेसे रुकना पड़ रहा है बार-बार किस मच्छर के काटने से डैंगुजवर फैलता है ओप्शन ए बी-सी-ड आपकी स्क्रीन पर है कि इसमें से कौन सा अप्शन हो जा चाहूं कि चेचके ठीका होता है दोस्तों उसकी खोज किसने की थी चेचके ठीके की खोज किसने की थी मुझे बताइएगा कि कमेंट में अगला कोशन आपकी स्क्रीन पर जलका एक सिक घनत अधिकतम कितना होता है जो जलका घनत होता है आप एक सिक घनत अधिकतम कितना होत सब्सक्राइब लिए तो याद कर लेना आपका यह होता है दोस्तों प्लस्ट तुट एक से गनत्व आपशन नमबर दी चार डिग्री सेंट्टी रेट त्यार आप आपके स्क्रीण पर नीली किरांती किस सब्सक्राइब सब्सक्रार है डोस्तों नील किरांती है ए नीली किरांती से समंधीत है तर्षन- iran स्वार्ण से मतस्यत से रिलेटेट इस्टूडेंट कि इस यह आपकी मतस्यत से इस लेए सब्सक्रार आपके निली क्रांती ठीक है तैयार हो जाएगा अगला कॉस्षन आफकी स्क्रीन पर सफेद किरांति किसे सबंबन्दीत है आप सफेद की बात हो गई है बताएई इसमें से सफेद क्रांति किसे समंद्दीत है कागज के प्रोडक्षन से तेल से रजद से दूध उत्पादन से यह तो आप जानते होंगे option number 2 दूध उत्पादन से ठीक है दू सबस्यादर मसाले ही मसाले होते हैं जिसे मसाले का भगीचा भी कहा जाता है कौन सा है वो राज यह कि आपकी इस सीरीज का सबसे लास्ट को सना आज कई है यह तीस को सना इसमें आपको करा चुका हूं ठीक है डेली आपको बार-बार एक्जाम में आने वाले जो कुछ सबस्यादर क्या होते हैं मसाला का प्रोडक्शन होता है ठीक है जैसे आपने सुना भी होगा कौन सा इलाइची की पाहड़ियां ठीक है इलाइची की पाहड़ियां लॉंग की पाहड़ियां लॉंग की पाहड़ियां जो सबस्यादर प्रोडक्शन होता यह जो हमारे गरम मसा सब आपका कौन सा केरल तमील नाडू यहीं हर जिगा है तो जो मसालों के लिए सबस्यादा केरल ठीक तो चले दोस्तों यह था हमारा सीरीज का लास्ट को सब्सक्राइब कर लिया अब मिलते हैं अपने दोस्तों नेक्स सेशन में क्योंकि आप अपनी थोड़ी सी हालत भी है यह थोड़ी सी बस आप समझ सकते हो क्योंकि मौसम चेंज की वाज़े से सारा कुछ बिगड़ा हुआ है तो चले कोई नहीं अच्छा लगाओ सेशन लाइक शेयर जरू करिएगा और देखें जोस्तों जरूर